हेलो फार्मर्स, चलिए आज हम आपको लेके आए हुए हैं अपना घास का बारी जिसमें घास लगा हुआ है। यदि आप बकरी पालन करते हैं या गाय पालन करते हैं तो आप इस प्रकार का घास लगा सकते हैं, जो कि कुटी को आपको बचाता है। अधिक कुटी जो खिलाए जाते हैं उसको आपको बचाएगा। देख पा रहे होंगे इसमें इसे बहुत सारा लगाया गया है, इधर भी लगाया गया है, इधर भी आप देख पा रहे होंगे ऊपर में भी लगाया गया है। और चलिए हम इसको, इसके बारे में बताते हैं हम आपको। देख पा रहे होंगे इसमें दूरियां कितनी कितनी हैं। फिलहाल एक बित्ते की दूरी है सभी में, किसी में थोड़े कम बेसी हैं पर एक बित्ते की दूरी है। देख पा रहे हैं ये बड़ा भी हो चुका है, कुछ इधर छोटे हैं और कुछ इधर बड़े हैं। फिलहाल इनमें फूलने की शिकायत तो अभी तक नहीं आई हुई है, तो हम दाने का लिंक भी आपको डाल देंगे, जो कि आप ख़रीद सकते हैं Flipkart से या अमेज़ोन से भी। देख पा रहे होंगे ये आप देख सकते हैं आप इनमें मोटाइयाँ कितनी आ रही हैं और ये घने भी कितने ज़्यादा हो रहे हैं। ये एक बार कटाई हो चुके हैं और ये दूसरे बार कट रहे हैं, जैसा कि आप देख पा रहे हैं इनमें, इसमें दूसरे बार कटाया जा रहा है, इनको काटा जा रहा है। और उधर अलग किस्म का घास लगाया गया था जो कि सक्सेस नहीं, नहीं हो पाया। फ़िलहाल ये बहुत लेट से ही उगते हैं, जिसके कारण हमें नुकसान हो जाता है। देख पा रहे होंगे ये मक्का की तरह दिखने वाले घास है, जो कि यदि इन्हें काटा जाता है तो ये बहुत दिनों के बाद उगता है। जितने दिन में ये उग कर बड़े हो जाते हैं उतने दिन में ये उगते रहते हैं। देख पा रहे होंगे इसमें उगने की प्रोसेस भी शुरू हो चुकी है, नए जो काटे जाते हैं, और इसीलिए हम इन्हें छोड़ दिए हैं फ़िलहाल। हाँ, कुछ बड़े होंगे तब हम इन्हें काट देंगे, ऐसे फ़िलहाल काट ही रहे हैं। इधर कट चुका है और इधर कटने का प्रोसेस जारी है। इसी प्रकार का वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते रहें, करते रहें क्या एक बार ज़रूर करें। हम वीडियो इसी प्रकार का डालते रहते हैं। देख पा रहे होंगे हमारा इसी घास के बगल में जस्ट एक बकरी फार्म बन रहा है, हम उसका भी वीडियो पूरा डिटेल से डाल देंगे। ये फ़िलहाल सीटें लद चुकी हैं इनमें, अंदर का प्रोसेस अभी जारी है। आपको हमारा घास वाला वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही हम इसका लिंक भी डाल देंगे ताकि आप आसानी से आसानी से आप परचेज कर पाएंगे। हमारा एक और भी उधर दिख रहा होगा आपको, वो भी घास का ही है जो कटहल के जस्ट बगल में आपको दिख रहा होगा, कटहल पेड़ के बगल में। चलिए हम फोकस करके दिखाते हैं आपको। अच्छा चलिए, धन्यवाद, मिलते हैं कुछ नए अंदाज में नए वीडियो में।